हेलो दोस्तों आज अब बात करेंगे साउट सुपर इस्टार विज्जे देवर कॉंडा के जीरो से हीरो बनने की फुल स्ट्रगल स्टोरी के बारे में और उनकी बायोग्राफी, लाइफ स्टार और केल रपोर्स न्यूटी के बारे में तो सुरू करते हैं विजे देवर कॉंडा की जीरो से हीरो बनने की फुरे सफर के बारे में तो स्वागत आपका मेरे यूटूब चेनल वीमुएंट के दे इस्ट्रगल स्टोर में जिसमें मैं आपके लिए एवरी संडे और वेनिस्टे लेकर आता हूँ एक न्यूज से लिप्रिक्टी की स्ट्रगल स्टोरिश मेरी वीडियो के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए सब्सक्राइब कीजे मेरा चेनल और बेल आइकोन को दबाना ना भूले वीडियो में हम बात करेंगे बायोगराफी एंड वीजे देवर कॉन्डा के स्ट्रगल स्टोरी एंड उनके केर एन अपोरिटी के बारे में एंड लास्ट मोटिवेस्टनल थौट तो वीडियो को सुरू करते हैं विजे देवरकॉंडा का पूरा नाम विजे साइन देवरकॉंडा और उनका जनम तेलंगाना में 1989 को हुआ आज हुआ 31 येर के उनके काश्पदमा से लिए अब बात खरते हैं विजे देवरकॉंडा की फिजिकल स्टेंडर की उनकी हाइट 5 फिड 10 इंज है और उनका वेट 70 कैजी है और अभी अन्मेरिड है उनकी इंकम के बात खरते हैं उनकी इंकम 7 करोड पर मूई है विजे देवर कॉंडा की सुरुवाती स्कूलिंग इस्टरंट टेंपल हाई स्कूल हैदरबास ची हुई और उन्होंने बदूर का कोलेज और कोमर्स से भी कॉम किया एक इंट्रो में वो बताते हैं कि उनकी पोलेज टाइम में और उनके पास रूम रेंट के लिए पेसा तक नहीं था फिर उन्होंने थोड़ो बहुत पेस्टों के लिए एक लोकल थेटर में काम किया अब बात करते हैं विजे देवर कॉंडा की फेमिली के बारे में विजे देवर कॉंडा की फेमिली में च्यार मेंबर हैं जिन में इनके छोटे भाइ आन्न देवर कॉंडा ने भी अभी एक न्यूँ फीलम से डेब्यू किया है अब बात करते हैं विजे देवरुकॉंडा के केरे रिनल एपोर्चनिटिस के बारे में विजे देवरुकॉंडा ने सबसे पहले 2011 से नेवी एला मुवी में डेब्यू किया था जिस मुवी की रेटिंग एवरेज रही थी और उसके बाद उन्होंने 2012 में लाइफ औब ब्यूटिफूल मुवी में काम किया और उसके बाद 2015 में विजे देवरुकॉंडा ने ये वड़े सूपरमन ने मुवी में काम किया जिसका एंदी नेम है यह जिंग ली ये इनकी पहली हिट मुवी थी और उसके बाद विजे देवरुकॉंडा ने एक तेल कुंवी में काम किया और उसके बाद 2017 में उन्होंने दौर का मुवी में रोल ने बाया जो एक हिट मुवी थी के बाद 2017 में ही उनकी एक सूपर एक मुवी आई अर्जेंगेडी बोलिवुड की कबीर सिंग साहिद लुपूर की मुवी इसी मुवी की कोपी है और उसके बाद 2018 में उन्होंने गिता गोईंदम में काम किया जो इनकी बहुत ही सुपर हेटिंग मुवी वर्ल्ड फेमस लवर है जिसकी हेंडी डेबियूम अभी बाकी है और टेल पूम में ये आ चुकी है तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो अब चलते हैं मोटिवेशनल तोट की तरफ अब चलते हैं मोटिवेशनल तोट की तरफ